मोदी की नई कार का नाम मसदीज मेबैक S650 है धमाको और गोलियों का कार पर नहीं होगा सन हेलिकॉप्टर वाली फीचर्स के साथ गजब की है कार अमेर की राष्टपती और मोदी की कार की कीमत एक है पिये मोदी की सुरक्षा को देखते हुए पहले ही उनकी हुआई यात्रा के लिए विशेश विमान बोईंग खरीदा गया था अब उनके लिए एक ऐसी कार आई है जो बेहत सुरक्षी थे इंडिया में कार की कीमत जानकर विपरक्ष सवाल कर सकता है लेकिस सुरक्षा जानकर मोदी की शुपचिंतकों को राखत मिलेगी हम आपको पहले पिये मोदी की नई कार के बारे में बताएं उससे पहले आपको बताएं कि अमेरिकी राष्टपती जिस कार से चलते है उसकी कीमत भी 12 करोड रुपए है वहाँ कोई सवाल नहीं है तो भारत में मोदी की कार पे सवाल क्या हो गुजरात की सीम रहते नरिंदर मोदी बुलेट प्रूफ इसकॉर्पियो से चलते थी 2014 में प्रधान मंत्री पद की शपत लेने के बार उन्होंने BMW 7 Series High Security Additional का इस्तमाल किया लेकिन अब प्ये मोदी के लिए Mercedes Maybach S650 आई है बेहत सुरक्षित, बेहत ताख़दवर, हमले का कोई असर नहीं टैंक को Boeing विमान की तकनीक पर बनाए गया है इस कार में बैठा शक्स महस 2 मीटर की दूरी पर होने वाले 15 किलो ग्राम तक के TNT वी स्पोर्ट में भी सुरक्षित रह सकता है गारी की खड़कियों पर पॉली कॉर्बोनेट की परत होती है इस से सुरक्षा के एक और लेयर मिलता है गय समले की स्थिति में केविन को अलग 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 एर सप्लाई भी मिलती है इस कार की कीमत लगबग 12 से 13 करोड रुपे बताई जाती है अगर कोई भी व्यक्ति इस कार पर हमला करता है तो अंदर बैठा व्यक्ति बेहत सुरक्षित रहेगा इस कार की बाडी बहुत ही ज़्यादा मजबूत और सुरक्षित है सबसे खास बात यह है कि इसका वज़न काफी कम है जिसकी वज़से गोली की स्पीड से दोड़ सकती है इस कार के टायर अगर पंचर भी हो जाएं तो ये कार सौ कीमी प्रतिघंटे की रफतार से तकरीबन 500 किलोमीटर तक दोड़ सकती है पियम मोदी की सुरक्षा को लेकर खास द्यान दिया जाता है इसलिए पियम मोदी के लिए खास बोईंग बिमान हाली में करीदा गया अमेरिके राश्टपती की तरह 8,000 करोड की लागत के हैं बोईंग बिमान सुरक्षा के देखते हुए लगजरी कार भी पियम मोदी के काफिले में शामिल की गई मर्सडीज में बैक S650 कार के फ्यूल टैंक पर एक विशेश सामगरी का कोट होता है जो गोली लगते ही छेद को स्वचली तरीके से बंद कर देता है ये बोईंग AH-64 अपाचे टैंक अटैच हेलिकॉप्टर में इस्तमाल होने वाली सामगरी से बना होता है अब आपको बताते हैं कि अमेरिका के राष्टपती किस कार से चलते हैं ये है जो वाइडन की शाही लगजरी कार दा बिस्ट अमेरिके राष्टपती इसी कार से सवारी करते हैं सही माईने में ये कार किसी टैंक से कम नहीं है प्रेसिडेंट के लिए ये कार एक military great कबच्च है जो बाहर से हो रहे किसी भी तरह के हमले से उनकी रक्षा कर सकती है दा बिस्ट किसी भी मुश्किल वक्त में ऑक्सीजन की सप्लाई कर सकती है कार के बूट स्पेस में ऑक्सीजन सप्लाई के साथ फायर फाइटिंग सिस्टम और स्मोक स्क्रीन डिस्पेंसर भी दिये गए कार में राश्टपती के पास पैनिक बटन का एक स्पेज है जो उन्हें उक्सिजन के साथ अलग-अलग केविन भी प्रवाइड करता है। इस तरीके की बातें ब्यूरे रिपोर्ट ग्लोबल भारती में।